Anatomy के अंतर्गत अपन पढ़ रहे थे एनिमल स्केलेटन, और एनिमल स्केलेटन है जो किसे कहते हैं ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, दोबारा फिर आपको मैं बता रहा हूँ कि पशु का अस्थियों से मिलकर बना ढांचा एनिमल स्केलेटन या पशु कंकाल कहलाता है। और अपन अध्ययन की दृष्टि से एनिमल स्केलेटन को दो भागों में बांट सकते हैं, जिसका पहला भाग है आपका एक्सियल स्केलेटन और दूसरा पार्ट है अपेंडिकुलर स्केलेटन। यानी पहला पार्ट है वो है अक्षीय कंकाल और दूसरा पार्ट है वो है उपांगीय कंकाल। तो उपांगीय कंकाल और उपांगीय कंकाल के अंतर्गत पाई जाने वाली अस्थियों के बारे में अपन ने पढ़ लिया था। आज अपन बात करेंगे अक्षीय कंकाल की अस्थियों के बारे में। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि अक्षीय कंकाल क्या है और उपांगीय कंकाल क्या है। अक्षीय कंकाल या एक्सियल स्केलेटन, इसके अंतर्गत उन अस्थियों का अध्ययन किया जाता है जो शरीर की मध्य रेखा से जोड़ती है, जैसे स्कल, वर्टिब्री, रिब्स और स्टर्नम। इन सभी का अध्ययन अक्षीय कंकाल के अंतर्गत किया जाता है, जबकि अगले पैर और पिछले पैर की अस्थियों का अध्ययन अपेंडिकुलर स्केलेटन या उपांगीय कंकाल के अंतर्गत किया जाता है। तो आज अपन बात करेंगे अक्षीय कंकाल की, जिसके अंतर्गत स्कल यानी खोपड़ी, वर्टिब्रल कॉलम यानी कशेरुक दंड, रिब्स पसलियाँ और स्टर्नम का मतलब है उरोस्थि का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं स्कल या खोपड़ी के बारे में। गोवंश में खोपड़ी कई छोटी बड़ी अस्थियों से मिलकर बनी होती है। खोपड़ी में कुछ हड्डियां युग्मित यानी पैर होती है और कुछ हड्डियां एकल होती है। खोपड़ी कई प्रकार की छोटी बड़ी अस्थियों से मिलकर बनती है, जिनमें कुछ अस्थियां युग्मित होती है और कुछ अस्थियां अयुग्मित होती है। गोवंश की खोपड़ी में सभी हड्डियां आपस में एक दूसरे से एक बारीक आरी की रेखा के रूप में जुड़ी रहती है और इस आरी रूपी रेखा को सूचर कहते हैं। सूचर लाइन यानी जो खोपड़ी है उस खोपड़ी की सभी हड्डियां आपस में एक दूसरे से बारीक रेखा के रूप में जुड़ी रहती है और इस रेखा को अपन क्या कहते हैं, सूचर कहते हैं। खोपड़ी के ऊपरी भाग को क्रेनियल पार्ट कहते हैं, जो मस्तिष्क को घेरे रहता है और उसको सुरक्षा प्रदान करता है।
खोपड़ी के पिछले भाग में जहाँ पे अपनी खोपड़ी ख़त्म हो जाती है और कशेरुक दंड की शुरुआत होती है, वहाँ पर खोपड़ी के पिछले भाग में एक बड़ा छेद होता है जिसे फोरामेन ऑफ मैग्नम कहते हैं। और इसी फोरामेन ऑफ मैग्नम से मस्तिष्क से स्पाइनल कॉर्ड की नर्व और ब्लड वेसल्स निकलती है। यानी खोपड़ी में या खोपड़ी के पश्चिम भाग में एक बड़ा छेद पाया जाता है जिसे फोरामेन ऑफ मैग्नम कहते हैं। और इस फोरामेन ऑफ मैग्नम से मस्तिष्क से स्पाइनल कॉर्ड, क्रेनियल नर्व और ब्लड वेसल्स निकलती है जो मेरुदंड का निर्माण करने में सहायक होती है। या अपन कह सकते हैं कि मेरुदंड या कशेरुक दंड की प्रथम जो कशेरुका है, सर्वाइकल कशेरुका, जिसको अपन एटलस कहते हैं, वो फोरामेन ऑफ मैग्नम से आकर जुड़ती है। ये हो गया आपके स्कल। स्कल में क्या पाया जाता है? जबड़ा पाया जाता है। तो जबड़े के बारे में देखते हैं। नीचे के जबड़े में जो हड्डी पाई जाती है उस हड्डी का नाम है मैंडिबल। तो अपन सीधा सीधा कह सकते हैं कि नीचे के जबड़े को मैंडिबल कहते हैं, जो एक खोपड़ी का पार्ट ही है। चेहरा है, मैंडिबल है, मैक्सिला, प्रीमैक्सिला, ये सब क्या है, स्कल के अंतर्गत आते हैं। निचले जबड़े में मोलर, प्रीमोलर व इंसाइजर दांत होते हैं और ऊपरी जबड़ा प्रीमैक्सिला और मैक्सिला हड्डियों से मिलकर बना होता है। मैक्सिला में प्रीमोलर और मोलर दांतों के लिए गड्ढे होते हैं। गाय भैंस की बात कर रहा हूँ मैं। गाय भैंस के नीचे के जबड़े में इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर चारों प्रकार के दांत पाए जाते हैं, लेकिन ऊपरी जबड़े में केवल प्रीमोलर और मोलर दांत पाए जाते हैं। अब आपके यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि रूमिनेंट पशुओं के ऊपर वाले जबड़े में इंसाइजर दांत नहीं होते हैं। रूमिनेंट पशुओं के ऊपर वाले जबड़े में इंसाइजर दांत नहीं होते, उनके स्थान पर एक पैड होता है जिसे डेंटल पैड कहते हैं। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनेंगे आपके सीधे सीधे। पहला क्वेश्चन, डेंटल पैड किसे कहते हैं? दूसरा क्वेश्चन, डेंटल पैड किन पशुओं में पाया जाता है? तो डेंटल पैड रूमिनेंट पशुओं में पाया जाता है और रूमिनेंट पशुओं के ऊपर वाले जबड़े में इंसाइजर दांत नहीं होते हैं, उनके स्थान पर एक गद्दीनुमा संरचना पाई जाती है जिसको अपन डेंटल पैड कहते हैं।
मुंह में जीभ के अंदर की तरफ एक उपास्थि होती है जो जीभ को आधार प्रदान करती है और जीभ को निश्चित जगह पर स्थित रखने में मदद करती है। उस अस्थि का नाम है आपके हायोइड बोन। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि हायोइड बोन पशु शरीर में कहाँ पाई जाती है, तो हायोइड बोन पशु शरीर के मुंह में पाई जाती है और जीभ के आधार भाग पर पाई जाती है। खोपड़ी में ही नाक, आंख और कान के गड्ढे होते हैं। खोपड़ी में नाक, कान और आंख के ऑर्बिट या गड्ढे होते हैं। जो अपन आंख देख रहे हैं, आंख को निकालने के बाद जो गड्ढा बन जाता है, उस गड्ढे का निर्माण भी खोपड़ी की अस्थियों द्वारा होता है, फेशियल बोन के माध्यम से होता है। नाक की जो ओपनिंग है वहाँ भी हड्डी पाई जाती है, कान की ओपनिंग है वहाँ भी आपकी हड्डी पाई जाती है। तो संपूर्ण शरीर भी अस्थियों से मिलकर बना है और अस्थि के बिना चाहे पशु शरीर हो चाहे मनुष्य शरीर हो, उसका कोई अस्तित्व नहीं है। अस्थियों से मिलकर जो ढांचा बनता है उस ढांचे को स्केलेटन या कंकाल कहते हैं। अब अपन बात करते हैं कि खोपड़ी की अस्थियों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। इसके अलावा मैंडिबल और मैक्सिला के बारे में भी अपन, सॉरी, हायोइड बोन के बारे में भी बात करेंगे, जो भी एक खोपड़े की ही हड्डी होती है। लेकिन सबसे पहले अपन बात करते हैं क्रेनियल बोन और फेशियल बोन के बारे में। क्रेनियल बोन को कपाली अस्थियाँ कहते हैं और फेशियल बोन को अनिका अस्थियाँ कहते हैं। क्रेनियल बोन की कुल संख्या ग्यारह होती है और फेशियल बोन की कुल संख्या सत्रह होती है। तो इस प्रकार आपको पूछ ले कि खोपड़ी में कुल कितने प्रकार की अस्थियाँ पाई जाती हैं, तो खोपड़ी में क्रेनियल बोन और फेशियल बोन को मिलाकर अट्ठाईस प्रकार की अस्थियाँ पाई जाती हैं। लेकिन खोपड़ी में पाई जाने वाली कुल अस्थियों की बात करें तो वो है आपके गाय में थर्टी टू, यानी दो मैंडिबल, एक ऊपरी मैंडिबल और एक निचली मैंडिबल और दो हायोइड बोन पाई जाती है। और इसके कारण चार अस्थियाँ ये हो गई और अट्ठाईस ये है, तो अट्ठाईस और चार बत्तीस अस्थियाँ हो गई। अपन ने पशुओं में अस्थियों की संख्या पढ़ी थी, बहुत पहले पढ़ा था इसी चैप्टर में, तो उस टाइम बताया था आपको कि गाय के शरीर में कुल दो सौ हड्डियाँ पाई जाती है। तो उनमें से अपने को पता होना चाहिए कि अगले पैर में कितनी हड्डी होती है, पिछले पैर में कितनी हड्डी होती है, खोपड़ी में कितनी हड्डी होती है, कशेरुक दंड में कितनी हड्डियाँ होती है, ये सब चीज़ें मैंने आपको पहले बता दी है। आप पीछे का वीडियो भी देख सकते हैं। तो आज अपन बात करते हैं क्रेनियल बोन के बारे में। तो सबसे पहले ऑक्सीपिटल, ये यहाँ पे मैंने सामने संख्या लिख रखी है, एक दो एक, किसी के सामने एक है, किसी के सामने दो है। तो उसका मतलब होता है कि ऑक्सीपिटल बोन की संख्या गाय में एक होती है। दूसरा है स्फेनॉइड बोन, इसकी संख्या भी एक होती है। एथमॉइड, इसकी संख्या भी एक होती है। पेराइटल, फ्रंटल, टेम्पोरल और इंटरपेराइटल, ये चार अस्थियां हैं, ये चार क्रेनियल बोन है जो युग्मित होती है। यानी गाय में कुल क्रेनियल बोन की संख्या ग्यारह होती है, जिसमें से ऑक्सीपिटल, स्फेनॉइड और इथमॉइड नामक क्रेनियल बोन अयुग्मित या सिंगल होती है, जबकि पेराइटल, फ्रंटल, टेम्पोरल और इंटरपेराइटल नामक अस्थियां युग्मित होती है। तो इस प्रकार गाय में कुल क्रेनियल बोन की संख्या होती है ग्यारह। अब बात करते हैं अपन फेशियल बोन की। फेशियल बोन है जो सभी युग्मित होती है, केवल एक वोमर अस्थि है जो अयुग्मित होती है, बाकी सभी फेशियल बोन युग्मित होती है। तो अब फेशियल बोन के नाम आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में ऐसे पूछा जाता है, तीन आपको क्रेनियल बोन दे देगा और एक फेशियल बोन देगा। तो क्वेश्चन ऐसा पूछेगा कि निम्न में से फेशियल बोन नहीं है, या ऐसे दे देगा निम्न में से फेशियल बोन है। तो आपको क्रेनियल बोन और फेशियल बोन दोनों में से किसी एक प्रकार की बोन के नाम याद करने हैं। अगर क्रेनियल बोन के नाम याद कर लिए तो फेशियल के नहीं करने हैं, और फेशियल के कर लिए तो क्रेनियल के नहीं करने हैं, और दोनों के कर लेते हो तो सबसे अच्छी बात है। लेकिन आप इनको तीन बार चार बार पढ़ोगे तो बहुत ही अच्छी तरह से ये नाम आपको आसानी से याद हो जाएंगे, और नाम के साथ इनकी संख्या भी आपको याद होनी चाहिए कि ऐसी कौन सी अस्थि है जो अयुग्मित होती है और ऐसी कौन सी अस्थि है जो युग्मित होती है। क्रेनियल बोन की बात करें तो ऑक्सीपिटल, इथमॉइड और स्फेनॉइड ये अयुग्मित होती है, बाकी सभी युग्मित होती है। फेशियल बोन की बात करें तो वोमर अस्थि अयुग्मित होती है, बाकी सभी फेशियल बोन युग्मित होती है। Lacrimal, molar, maxilla, premaxilla, palatine, nasal, pterygoid, turbinate ये सभी युग्मित फेशियल बोन है, जबकि वोमर नामक फेशियल अस्थि अयुग्मित होती है। इस प्रकार गाय में कुल फेशियल बोन की संख्या हो गई आपके सत्रह और टोटल क्रेनियल बोन और फेशियल बोन की संख्या हो गई ट्वेंटी एट।
अब अपन अगली क्लास के अंतर्गत पढ़ेंगे एक एक करके कि सबसे पहले ऑक्सीपिटल क्रेनियल बोन के बारे में पढ़ेंगे, फिर स्फेनॉइड, इथमॉइड, पेराइटल, फ्रंटल, ऐसे करके प्रत्येक क्रेनियल बोन और फेशियल बोन के बारे में अपन बहुत ही विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। इनके बारे में पढ़ने से पहले आपको क्रेनियल बोन और फेशियल बोन का नाम और इनकी संख्या याद होनी चाहिए। अगर याद नहीं है तो आप इनको फिर बोल रहा हूँ मैं, एक बार दो बार लिख के याद करने की कोशिश करें। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की दृष्टि से आपके ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। यहाँ पे एक तो डेंटल पैड का, डेंटल पैड किस में पाया जाता है, डेंटल पैड का निर्माण कैसे होता है और डेंटल पैड किसे कहते हैं। इसके अलावा ऐसी कौन सी फेशियल बोन है जो अयुग्मित होती है, वो है केवल वोमर अस्थि है एकमात्र जो अयुग्मित होती है, अन्य सभी फेशियल बोन युग्मित होती है। तो ये आपके छोटे छोटे क्वेश्चन इसी प्रकार के बनते हैं। जो फिल इन the blanks के क्वेश्चन आते हैं वो इसी प्रकार के क्वेश्चन होते हैं और यहीं से क्वेश्चन उठता है, सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है आपके। धन्यवाद।